ब्रेन ओन टीवी दे सारे दर्शानूं एक वरी फेर मेरी तरफों वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की पते हैं आज इस संखेब जी विचार वटां देने बेचेंगे असी इस नुक्ते देपर विचार करांगे कि कुछ सजनावनों जिसले किसी दूजे सजन दे परती या दूजे गुरुप दे परती गाली गलोच पदीश अगाली मावा पैना दी गाला गनिया गाला परती है जान दी और उस विले ए नाली आर्गुमेंट देता है दा कि ए गाला असी इस वस्ते कड़ रहे हैं क्योंकि इना गाला दी इजाजसानों गुरुबाणी दे दी ए आर्गुमेंट जड़ा परती है जंदा ओदे विच मैं जादा गुरुबाणी दे हावलेया मेंच ना जान दे हुए मैं एक जनरल काल करांगा जिस जिस जिदे पर असी इस सारे सीनलू समझ सकी है कि यह ठीक है यह गलत है अंग्रेजी दे एक कहावत है कि डैवल कोट्स स्क्रिप्चर यानि कि शैतान तार्मिक गरंथ दे हावाले वर्तदा इदे विच कोई शक नहीं है और एक कोट जिड़ा है अपने आप इस बड़ा एक बैलियोबल को है और एक बड़ा ऐसा कोटेशन है जिदा असी प्रैक्टिकल रूब लिड़ा है और एक्जांपल मैं दोनों देयांगा इस कोटेशन दी पहले में मतलब किलिए कर देयां इस कोटेशन मतलब यह है कि कोई बंदा अपने किसी शैतानी कम नूँ जस्टीफाई करन वस्ते त करता है ताकि मैं अपने शैतानी कम नूँ अंजाम दे सका है इस मंशान देनल ओ तार्मी गरंते हवाले नूँ बढ़ता है ते उस नूँ कहांदे ने डैविल कोट्स स्क्रिप्चर एक्जांपल मैं देयांगा ते आज सुचे तो अनूँ औरंग जेदी कि सुबटरंदे लिए जिसलिए सभ जादेंदर ट्राइल होया है सरांदे ח ऑए दो फैसले नूँ शरीय द्याद दियूपर की ता गएे कि सैब जादे नूँ जड़ी स्याद इत्ती की उदे वस्ते जड़े फैसला सी वो शरियत देदार ते कीता गया कि बही इना नू देवारा विच्चिड देता जाए बोधे काट उतार देता जाए ऐसा करन विश्त ली एक शयता नी गम सी एक शयतानी गम सी लेकिन इसकाम नो गर्ट की और कोट करके घल्थ कोट करके उननू उधासी टाई कटे आगया कि न सैब जादे नू बहुते काट उतारते थे और यही का जड़िया नोवे पाशाजी दे मेले भी होई और बहुर इपॉर्टेंटली जिस वेले और जेव दे शाजादी डेथ तो बाद उधे पुत्रह दे बेचे गद्दी नू लाया के जंग छड़ गया इबरीबोडी नोस कि ओ लाई जड़िया और जेव दी अपने प्रावादेनल ओ गद्दी नू प्रापत करनी लढाई सी उस लढाई देवेचे उस स्ट्रगल देवेचे और जेव जेतू हो गया कुछ प्रावानों उन्हें मार दिता जंग देवेचे और इक प्रावानों दारशिकों नू उन्हें अरेस्ट कर लिया जेले दारशिकों नू अरेस्ट कर लिया ते उधा ट्राइल चलिया उन्हें अरेस्टेट प्रेजिनल नू मारना है ते किसना मारना है कोई तरीका कार टॉर टॉटे और सजाधे कर काजी वर चैनल ना करना है कि दाराशी कौ इसलाम दे खलाफ लड़ रहे हैं इसलाम दे खलाफ लड़ाइद आए जी ओ छेड़ी है ते इस वसे शरीयत मतावक इसी सजा बढ़ दी है कि इनुब मौद दे काट अतार जिता है जब की सारे नों पता है उसले काजिया नों भी पता सी कि ए लड़ाई जड़ी है तरभी लड़ाई नहीं है दाराशी को गदी वसे लड़ रहा सी और गदी दे वस और इस तरह ही जिले आसी इसे सब्सक्राइब कुछ परचार का देव पर कुछ विचारक सजना देव पर कुछ टिपड़ी कारणा देव पर जिले सी लेके आन्या ते आजो एही अपना शैतानी काम पूरा कर नवास दे कोट किनू कर देन गुरु गरंद साथ कि भी सानू एक गाला कट्रदी इजास्त गुरु गरंद साथ देन दे उन ए दावा उना लोगां वोग कीता जा रहे हैं एक गाली गुलोच ओ बंदे कर रहे हैं जड़े बंदे एक दावा कर देन एक क्लेम कर देन कि यसी सोड़े समाईदी सरजना करनी है पहले इस चीज़े नूँ समाई तो भी कुछ सेखलें न एक बंदा कहएं कि मैं ही सारा कुछ समाई नूँ सिखाना हैं तो समाई तो मैं कुछ सिखना नहीं हैं तो उस बंदे नूँ ते इलिटरिट किया जाएगा तो उस बंदे नूँ अजान किया जएगा अनपड़ किया जएगा यह विझा दावाह पेश करें कि मैं ही समाई नूँ सबकुर सकाना है मैं ही समाई नूस सोड़ा मेना न हैं लेकि समाई तो मैं सिखना कुछ नहीं है ते यहीं किसे कोडी जाकर देखनें जिसलें दो कि वकील आपर इस बैस करते हैं ति बैस करन गोग एक दुज़े हो रामजादा केज़ एक दुज़े रूंप कज़र के लिए अधर मतलब आए है कि अगर सिक कोई वकील बन जाए अगर इना दा इना तब के वनों इस ग्रुप वनों पड़ाया कोई सो कार्ड अप्ग्रेड से एक वकील बने तो वकील दे विच जागे जिले जिरा करेगा U.S.A.D. कोड दे विच किसे दूसरे वकील लग तो उन्हों की किये गा कि ओ कंजरा मेरी गाद सुन या उन्हों की किये गा कि मैं तेरे इस विचार ना सहमत नहीं है क्योंकि तेरे इस विचार दे पिछे दे कारन तो पूरा हराम जादा लग रहे है तो फिर एक इस किसम दो सोड़ा समाज बढ़ेगा हालागी इस चीज़े पर कनून है कि legitimate चाइल्ड कुण होंदा और illegitimate चाइल्ड कुण होंदा जिड़ा illegitimate चाइल्ड है उन्हों किया जान्दा उदा तर्जमा जान्दा कि हराम जादा लेकिन उन्हादा पर प्रपेग बखरा होंदा है उत्ते उदी शब्दावी दा पर प्रपेग बखरा होंदा उन्हों कि एट्वे कोई बंदा एड्रा करेगा क्योंकि केस दे विच एक आईएस करके असी इक दूझे नों हराम जादा कह सकने तो गुरू सामने किते शादू बरते हैं गुरू सामने किसी स्पैसिफिक बंदे नों टार्गड करके कुई गल गई है सो एक भूर एक्जांपल विचारनी लोड़ा है कि यू ऐसे दे वेचे जुबान दी गल में करता है सोड़े समाज अगर जिनने बनाना है समाज तो से करने कि यू ऐसे दी कोट दे वेचे एक लड़की दा केस गया उस लड़की ने उस लड़की ने एक सवाल कर देता है उनने सवाल कर देता कि अन्दा मैं पूशना चाना कि जिस ले तेरे नल जवर जिनना कीता जा रहा है थी तो अपने बचावा से की कीता उस लड़की ने किया कि मैं अपने बचावा से हाथ पैर मारे कोशिश की थी जोर रहा है लेकिन वो क्योंकि बींगे मैं वो मेरे तो जादा स्ट्रॉंग सी तकड़ा सी शिरीर ही वो पिछ जिले उन्हें सवाल उन्हों कुछ है उन्हें कि दिद यू क्लोज यूर लेग्स एचाजे लाइन बोल गया डिद यू क्लोज यूर लेग्स जिले उन्हें सवाल पुछ है कि क्या तू अपने आपनों बचाण से अपने उस वर्जैनिटी नों बचाण से क्या तू अपने यहां लगता नों बंद गीता तो एकदम हाईर कोर्ट्स ने जिसले न्यूज अगले दिन पेपर हैं चाही एकदम हाईर कोर्ट्स ने उस जजज नों उदे तो उतार के सस्पेंट कर देता कि तेरी जबान ठीक नी सी जाजर ने अर्गुमेंट दिता कि नहीं मैं ते सिर्फ इस वर से पुछया है मेरी पावना एसी पुछन दी मेरी मंच्छा खराब नी सी मेरी पावना पुछन दी एसी कि ओ लड़की अपने डिफेंस बसते की कर रही सी लेकिन कोड ने किया कि तेरी शब्दावली ठीक नहीं है तो एक गंदी शब्दावली वरती है एक लड़की नूँ गल्थ तू गल्थ टोना आतू नूँ एक सेंटेंस पुछ एक कोस्चन पुछ है लिए और जले केस में फरदर चले उस जज़ता सब्सक्राइब केस फाइनली केस तो बाद उदा डिस्मिसन होगा है उन्हों जज़ते ओदे तो परमानेंटली हटा ते ता गिया कि दे वास्ते इस वास्ते कोड ने कि इस सब्दे समाइदे बिच गंदी शब्दावली प्र पूशना जाना कि उसक्राइब कुछ सेखनें अगर उन्हां देविच ब्रेन उन्हां थोड़ा जा काम करदा उन्हों लोगान नों सुन्यां तो पहला है समाइद विच्छ देखन उन्हों विचारन समाइद लोगर कुछ देना चाहतें समाज तो कुछ ग्रेंड भी कर शि अगर यह लोग बार रहें दें ऐसे लोग तो कदा अपने पार्लियमेंटरी डिबेट्स नों सैनेट्स नियां डिबेट्स नों जाके देखने बैठके गैलरी देविच कि क्या जले उसे डिबेट्स हों दियां उसे लवज बरते अंदर विचारां दी असेंप्टी दे अंदर तो लोगा नों बेवकूप बनाना चट्रणे गुरुबाणी दे सारा लायके गुरुबाणी दा गुरुबाणी नों गल्त कोट करके और देविच अपने गाली ग् अपने शयतानी काम नों जिस्टीफाई करने यह उचित नहीं है इदे विच इमांगारी नहीं है विना गल्लावर साथे खास ओरते साथे जड़े नुजवान बंदें मुंडें जड़े वो अर अंडर इंप्रेशनेबल एज जड़े की मतासर हो जने इन अगलना तो उननों विचार करना चीद है कि क्या एक प्रैक्टिकल रूप दे विच ए वहवार साथे जीवन मीचे साथे ऑफिस विच साथे प्रफेशन विच कम आएगा एक डॉक्टर जड़ा उनू मरीज आएगा उदे को एक वकीर को लुदा क्लाइंट आएगा एक जज गोल उदे सामने केस आएगा एक अंजीनियर को लुद नू कोई मिलना आएगा ते क्या उदेनल कोई डिफरेंस साब ओपीनियन दे जरान वो इवलियं गलां गटेगा पर समाच चंगा बनेगा आएगा इस जाधा देर तक जिड़ा ना काम नीचाल सकता है जिए गाली के लोग जिड़ा उसी सब एक पाश्या जड़ी है और लोगानों सभाणी पेएगी सिकड़ी पेएगी और मेरा ख्याल ने विच्छ एक एक काम करदा है कि जिते अंदर जिस किसमदी पाहना होंदी नेचर जिस किसमदी उन्दी है तो उसे नेचर ना उनूब बंदा मिलजा तो चाटो फ्लेएगभ अगर किसे नूब किसे अपड़ी जीडिए वार्सओं दियान तेरे टिफ्टर गे एक गैहांग देविच काफी सारे किर्मिल ने इन्वालव होन दियू तो इस वसे है आत्मे ची ची कि उह कोई गंदगी ते नहीं है कि जिदे कारण सानु गंदगी प्सांद आ रही है कि पैस्पाइस। कि आपने अपनों स्टडी करो कि यसी सलुन गाला कटारा बंदा अगर चंगा लाग रहे हैं इसा मतलब है आपनी ताइप आपनी टाकति ना अख़ा कर रहे हैं पूर उदे पिछ दासरेन की साथ इसब्सक्राइबर इनने होगे इनने होगे इनने होगे बेजीकली और लाइक माइनड़े बने देनना गंदी जुबान वाले वह कठे और को सब्सक्राइब गाला कुंध्य भी क्यों आड़ें क्यों करदें इन्हेरिट वह गंदगी इन्हेरिटे में गड़ी तहीं कि उन्हाने अगों पिछोंपने समाज तो कि तो सिख लिए कि महाबाब बड़े अच्छे होंगे लेकिस सुसाइटी नहीं अच्छी होईगी उत्थों उन्हां दे अंदरों गल आ चुकी है तो इनू इनू सुदार्ण नो इधा कोई सुदार्देवल कदम चुकान जेड़े उन्हादी इस गंदगी रुपार किसना कड़ी है यह निकी गंदगी गंदगी वल एट्रेक्ट हो जाए अगल चीज गल चीज वल एट्रेक्ट हो जाए सो इस करके मैं यह चीज कहांगा लास्टली कि अपने किसे अपरादिक टेनेंसी नो अपरादिक मेंटेल्टी नो अपने मन दी किसे एक माड़ी अवस्था नो किसे विकार नो गंदगी तो पाव मेरा है विकार तो अपनी इस विकारी जड़ी प्रविर्ती है विकारी मांसिकता है उन्हों जस्टिफाई करनवसे वो गुरू गरादसाब दा हवाले ना वरतन फिर उत्ते एही जड़िया एक लागू होंदी है डल कि शेतान अपनी शेतानी नो जस्टिफाई करनवस दे तर्म गरादा हवाले नूं इस्तमाल करते हैं इना शब्द देना लिए इजास्थ चामंगा बाय गुरुजी का खालसा बाय गुरुजी की पते